नमस्कार, बहुत स्वागत आपका jyotish disha सत्य की राह में। मैं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. तो आज आइए नागपुर में, आज और कल दो दिन नागपुर, फिर मुलाकात का सिलसिला लखनऊ पे जाके थमेगा और फिर गाज़ियाबाद हम अपने होम टाउन तो नहीं कहेंगे, लेकिन अब होम टाउन ही है, पिछले 25 साल से जब वहाँ रह रहे हैं। मित्रों, आज सब कुछ आप तक हम पहुंचाने जा रहे हैं। पूरे दिन का हाल तो बताएंगे ही, इसके अलावा कुछ ऐसी जानकारियां भी हम आपको देंगे ज्योतिष विज्ञान के माध्यम से, जिसके बारे में बहुत रेयर आप जानते हैं। ये सूत्र कहे जा सकते हैं। मैं राशिफल को एक तरह से प्रमोट करने के लिए ये सूत्र देता हूं, क्योंकि अगर आपकी ज्योतिष विज्ञान में रुचि है तो आप जरूर इस विषय को, इन सूत्रों को समझकर कदम बढ़ाते रहें। चलिए शुरुआत आज के jyotish disha की करें।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। आषाढ़ माह शुक्ल पक्ष नवमी तिथि है आज। चंद्रमा तुला राशि में, नक्षत्र स्वाति, ये राहु का नक्षत्र है। योग आज का सिद्ध सुबह छः बजकर उनसठ मिनट तक, इसके बाद साध्य योग। तदनुसार दिनांक 15 जुलाई दिन सोमवार। सोमवार के दिन राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ और गुलिक काल दोपहर डेढ़ से तीन। राहु काल में नए और शुभ कामों के लिए शास्त्र वर्जित करता है, मना करता है। इसमें आपको कोई भी नया और शुभ काम आरंभ नहीं करना चाहिए। काम के बिगड़ जाने की संभावना बनती है। राहु काल ऐसा समय होता है, थोड़ा अपने अपने क्षेत्र का राहु काल गुलिक काल देखकर और फिर कदम बढ़ाइएगा। पूरा पश्चिम के आधार पर आधे घंटे से 40 मिनट तक का अंतर संभव है। तो आज जो विषय हम बताएंगे आपको, वो केतु की दशा का एक अनोखी जानकारी है। केतु की दशा अंतर प्रत्यंतर हो तो आपके लिए यह एक अनोखी जानकारी मिलेगी। इंतजार जरूर करिएगा।
समझ जरूर लीजिएगा इस विषय को, क्योंकि ये जानकारी आपको बमुश्किल कहीं प्राप्त हो। तो अब हमसे जुड़े हैं तो टिके रहिएगा और जो नहीं जुड़ा है उसको जोड़ने की कोशिश करिएगा। इसीलिए बार-बार आग्रह करते हैं कि भैया राशिफल को ग्रुप्स में शेयर जरूर किया करिए व्हाट्सएप वगैरह पे। आइए शुरू करते हैं अब आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, अकस्मात कुछ रुकावट आपके लिए आश्चर्यचकित करने वाला होगा। अचानक से कुछ परेशान हो जाएंगे। पढ़ाई में समस्या आएगी आज। मन की चंचलता आपको परेशान करेगी। शिक्षा का मैटर गड़बड़ है। व्यापार मामला दमदार रहेगा। बिजनेस की चिंता ना करें। बिजनेस में कुछ अच्छा और सकारात्मक और बड़ा होने जा रहा है। प्राइवेट सेक्टर वाले जो प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं उनके लिए परिस्थितियों को पकड़ना और उसके हिसाब से चलना थोड़ा कठिन रहेगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ नया शुभारंभ, नई परिस्थिति पैदा करेगा। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति कष्ट बढ़ा रहा है। अचानक से किसी ऐसी स्थिति में आप आ सकते हैं जो आपको परेशान करेगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंख की समस्या और पेट की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर हल्दी का तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। वृषभ राशि, चंद्रमा की स्थिति आज छठे भाव में आ गई। पढ़ाई में उतार चढ़ाव, अचानक से किसी मुश्किल की स्थिति, शिक्षा में अधूरापन। व्यापार अनोखा है, बिजनेस में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी, तेजी से आगे बढ़ेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा और बड़ा अपने आप दे रहा है। सकारात्मक स्थितियां बन रही हैं। सरकारी क्षेत्र को आप एक अलग तरह से बल दे रहे हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता बनी हुई है। दाम्पत्य जीवन नुकसान की स्थिति में है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए उतार चढ़ाव और दाम्पत्य जीवन में नुकसान ये रहेगा कि जैसे बाहरी लोग कुछ उंगली कर देंगे। अब आपकी स्थिति ऐसी नहीं है, लेकिन अब उंगली हो गई तो हो गई, ऐसा कुछ होने जा रहा है। स्वास्थ्य बेहतर रहेगा, कुछ बुखार उखार थोड़ा बहुत, चूँकि छठे का चंद्रमा है, देता है कई बार, लेकिन अगर आप सूर्य आदि की दशा में चल रहे होंगे तो ऐसा कुछ होगा नहीं आपके लिए, मतलब आप एक्सेप्शनल हो जाएंगे। क्या उपाय करना है आज वृषभ वालों को? प्रयोग के तौर पर भगवान श्री हरि का ध्यान करें। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ग्यारह बार इसका जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, आज आपके चंद्रमा पंचमस्थ हुए, पंचम भाव में, बहुत अच्छी स्थिति है। आज पंचम में चंद्रमा की स्थिति आपको बहुत मजबूत करती है, आपके लिए प्रसन्नता का विषय रहेगा। तमाम विषयों पे आप प्रसन्न नजर आएंगे। पढ़ाई भी अच्छी करेंगे आज, शिक्षा में कुछ अच्छा निर्णय लेंगे, आपके लिए अनुकूल निर्णय रहेगा। व्यापार आपके लिए तनावग्रस्त है, बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, कई तरह से आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नए जोन में लेकर के जाने वाला होगा, आप कुछ बेहतर और अनुकूलता प्राप्त करेंगे। सरकारी क्षेत्र थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को ध्यान देने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति अनुकूल स्थितियों में आ रहे हैं, पति पत्नी के बीच तालमेल की स्थिति बहुत अनुकूल है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन माइग्रेन की समस्या बढ़ाएगा और उदर रोग, पेट की दिक्कत हो सकती है, क्योंकि पंचम का चंद्रमा है। क्या उपाय करना भैया मिथुन वालों को? आज पीला पुष्प शिवलिंग पे रख दीजिएगा, बस इतना करते ही आपको अनोखा अनुभव होगा, आपके लिए अनोखा दिव्य है। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत पचास। कर्क राशि, चंद्रमा की स्थिति चतुर्थ भाव में होने का प्रभाव बहुत अनुकूल रहेगा। चंद्रमा आपके लिए बहुत अनुकूलता देगा। पढ़ाई बेहतर ढंग से चल रही है, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं है। व्यापार भी आप कुछ बेहतर परिणाम के साथ लेकर चलेंगे। बिजनेस में हर कदम पर अनुकूल स्थितियां आएंगी, बिजनेस शुभ स्थिति में रहेगा। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के थोड़ा सजगता अनिवार्य है, संभल कर चलने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। सरकारी क्षेत्र हर तरह से आपके लिए एक नेक्स्ट लेवल पर लेके जाने वाला होगा। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए नेक्स्ट लेवल पर लेके जाने वाला है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, अवसर अच्छा देगा, पति पत्नी के बीच तालमेल शुभ स्थिति में रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है?
प्रयोग के तौर पर आज कर्क राशि वालों को माँ दुर्गा को प्रणाम करके ओम दुम दुर्गायै नमः का ग्यारह बार जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। सिंह राशि, चंद्रमा आए अब थर्ड हाउस में। यहाँ परिस्थितियाँ कई तरह से डावाडोल रहेंगी, बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, नुकसान हो सकता है, थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है। अचानक कुछ मुश्किलें आ सकती हैं, ये स्थिति आपके लिए कष्टदायक रहेगी, क्योंकि थर्ड हाउस का चंद्रमा हमेशा कुछ कष्ट देता है, जो कि ये अष्टम से अष्टम आ जाता है। पढ़ाई संभव नहीं है आज कि आप बहुत अच्छी पढ़ाई कर पाएँ, शिक्षा में ही रुकावट और परेशानी का सामना करना पड़ेगा। व्यापार आपके लिए अनुकूल है, अवसर अच्छे मिलेंगे, बिजनेस में कुछ बड़ा और सकारात्मक करेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ शुभ परिणाम देने वाला है। प्राइवेट सेक्टर में शुभता अपने आप बनी हुई है। सरकारी क्षेत्र में सुधार लाने के लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा अगर आपकी राशि सिंह है। गवर्नमेंट सेक्टर में थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट करिए, ये आपके लिए आज अनिवार्य है। दाम्पत्य जीवन, अब देखिए थर्ड हाउस में है तो विवाद तो देगा आज, और राहु का नक्षत्र है स्वाति नक्षत्र, तो ये भी विवाद का कारण बनता है। और राहु आपकी कुंडली में इस समय वर्तमान समय में सिंह राशि वालों के छठे में अष्टम में चल रहे हैं, तो ये भी स्थिति खराब है, तो इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। अब स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कमर दर्द की शिकायत और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? ओम गंगणपतये नमः, इस मंत्र का जाप करें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत पचास। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों के सेकेंड हाउस में चंद्रमा आए, ये थोड़ा सा आपको सतर्क करने के लिए आए, सावधान होकर के कदम बढ़ाएं, आपके लिए बेहतर रहेगा। शिक्षा थोड़ा उतार चढ़ाव के साथ है, पढ़ाई को लेकर के ध्यान देने की आवश्यकता है। व्यापार आपके लिए अनुकूल रहेगा, बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं है, धन का योग बढ़ेगा, धन का लाभ बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव देगा, थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है प्राइवेट सेक्टर में। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कई प्रकार से नुकसान की स्थिति लाता है, गवर्नमेंट सेक्टर को सावधानी पूर्वक पकड़ कर चले। दाम्पत्य जीवन अकस्मात किसी न किसी रूप में आपको परेशान करता है, मैरिड लाइफ को संभलें और संभालें। लव लाइफ थोड़ा सा टफ सिचुएशन देता है, लव लाइफ पर फोकस करने की आवश्यकता है। कन्या राशि, स्वास्थ्य के मामले में नेत्र दोष और पेट की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना है? आज किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत पचपन।
तुला राशि, चंद्रमा आपकी ही राशि में विराजमान हुए, ये आपके लिए एक आदर्श स्थिति है, सकारात्मक स्थिति है। पढ़ाई बहुत बेहतर ढंग से कर रहे हैं आप, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं है, अपितु शिक्षा के क्षेत्र में कुछ बड़ा करने का चाह पूर्ण करेंगे। तुला राशि, व्यापार कई तरह से आपको नुकसान दे रहा है, बिजनेस पर बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर अच्छे दे रहा है, यहाँ पर आपको मजबूत कर रहा है प्राइवेट सेक्टर। सरकारी क्षेत्र को लेकर के आप सजगता पहले दिखा दीजिए, जिससे कुछ एक्स्ट्रा प्रेशर हो तो आप उसको झेल जाएं। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक परिणाम देगा। पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत अनुकूल है, एक दूसरे को सपोर्ट बहुत अच्छा करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या थोड़ी बहुत होगी और जुकाम खांसी संभव हो सकता है। क्या उपाय करना है तुला वालों को? अपने नाभि पर शहद लगा लीजिए आज, शुक्र का प्रभाव बढ़ाइए। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 55। अगली राशि वृश्चिक, जहां चंद्रमा द्वादश स्थान पे आए। पढ़ाई बहुत कुछ सकारात्मक कर रही है, शिक्षा में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। व्यापार आपके लिए तकलीफ देगा, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, रिस्क लेना भारी पड़ेगा, बिजनेस में आपको कुछ न कुछ नुकसान बढ़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए सकारात्मकता पैदा कर रहा है, प्राइवेट सेक्टर में शुभ स्थिति अपने आप आ रही है। सरकारी क्षेत्र को साधने का प्रयास करें, गवर्नमेंट सेक्टर आपको जितना बेहतर साध सकते हैं साधें। दाम्पत्य जीवन वृश्चिक राशि, चूँकि द्वादश में चंद्रमा है, अकस्मात किसी विवाद की स्थिति से संभाल कर बाहर आ जाए। आप विवाद हुआ आपके सामने हुआ, अब आप हट जाइए थोड़ा सा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो स्थिति बहुत अनुकूल है, स्वस्थ रहेंगे आप। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर मस्तक पर अपने हल्दी का तिलक लगा दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत 58। धनु राशि, एकादश के चंद्रमा का प्रभाव रहेगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे आप, शिक्षा में लाभ होगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। व्यापार थोड़ा सा तकलीफ देगा, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, अचानक नुकसान हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर संभल कर चल रहा है और संभाल कर आप चला रहे हैं। मेहनत करना आपके फितरत में है और मेहनत का पूरा परिणाम मिलेगा। सरकारी क्षेत्र हर प्रकार की शुभता आपके साथ जोड़ के रखा है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभ स्थिति है। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो अवसर अच्छे मिल रहे हैं, पति पत्नी का साथ मिल रहा है। स्वास्थ्य के मामले में लीवर की समस्या आज हो सकती है धनुराशि। क्या उपाय करना भैया? प्रयोग के तौर पर आज धनुराशि वालों को अपने मस्तक पर कच्चे दूध से टीका लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत बावन। मकर राशि, दसम में चंद्रमा सुशोभित हुआ, विराजमान हुआ, सुशोभित हुआ। चंद्रमा की स्थिति अच्छी है, दसम भाव को बल मिलेगा, पढ़ाई उत्तम स्थिति में आ जाएगी, शिक्षा की स्थिति हर तरह से आपके लिए उत्तम है। व्यापार कुछ इधर उधर की चीज़ों से आपको नुकसान दे रहा है, बिजनेस पर थोड़ा सा फोकस कर लीजिएगा, संभल कर आगे बढ़िएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर अच्छा देगा, सकारात्मक परिणाम मिलेगा। सरकारी क्षेत्र को बल देने की ज़रूरत है, मेहनत से भागना नहीं है, आप समय दीजिए गवर्नमेंट सेक्टर। दाम्पत्य जीवन कुछ बातें नुकसान देने की हैं, दाम्पत्य जीवन कुछ जगहों पे आपको नुकसान दे रहा है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी की समस्या और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है आज मकर राशि वालों को? शिवलिंग पर कच्चा दूध अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत तिरपन। कुंभ राशि, यहाँ चंद्रमा भाग्य स्थान पर है, आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम दे रहा है, अनुकूल परिणाम दे रहा है। चंद्रमा की स्थिति हर प्रकार से आप पर अवसर की स्थिति दे रहा है। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? अगर आपकी राशि कुंभ है तो आज प्रयोग के तौर पर भगवान शिव का ध्यान करके कच्चा दूध अभिषेक कर दीजिए शिवलिंग पर। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। अंतिम राशि मीन। पढ़ाई में पूर्णता है, शिक्षा में हर प्रकार की शुभता रहेगी, हर तरह से आपको शुभ स्थिति में रहेंगे आप। व्यापार मीन राशि वालों के लिए उतार चढ़ाव से युक्त रहेगा। अष्टम के चंद्रमा के चलते बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ नया अवसर मिल रहा है जिस पर आपको ध्यान दे करके इन्वॉल्व होने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र सकारात्मक परिणाम के साथ आगे बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन इधर उधर की बातों से आपको परेशान कर रहा है, संभल कर चलें। स्वास्थ्य बैक की प्रॉब्लम और आंख की समस्या दे रहा है। क्या उपाय करना है? अपने मस्तक पर शहद का तिलक लगाइए। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत 55। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का विषय केतु के विषय में ऐसी जानकारी जो अब तक आपने नहीं सुनी है। मान लीजिए किसी की कुंडली में केतु की महादशा शुरू हो जाए, जो कि 7 वर्ष की होती है, केतु की अंतर्दशा आ जाए, अलग-अलग महादशाओं में केतु की अंतर्दशा अलग-अलग समय पे रहेगी, प्रत्यंतर आ जाए, तो केतु के द्वारा एक परिणाम हर हाल में, राजा हो या रंग, मिलना है। केतु एक फल देता ही देता है। केतु के द्वारा यह एक फल मिलता ही मिलता है। क्या आप गलत फैसले करते ही हैं? क्यों? रीजन जान लीजिए, लॉजिक। मैं किसी भी जगह पर बिना तर्क के ज्योतिष को परोसता ही नहीं हूं। केतु नीचे का स्थान है, गर्दन के नीचे का स्थान, और केतु की आंखें नहीं है। अब जब दिखाइए नहीं दे रहा है तो गलत फैसला तो होगा ही, गलत फैसला तो होगा ही। ऐसी स्थिति किसी के भी साथ हो सकती है। जरूर कमेंट करके बताइएगा अगर आपने केतु की दशा को झेला होगा। मैं चाहता हूं कि आप कमेंट जरूर करें, तब तो मेरा ये बताना, समझाना, दिखाना, शोध के द्वारा ले आना, ये सब जायज और सार्थक होगा। कमेंट करिए कि जी गुरु जी, जी santoshi जी, हमारी केतु की दशा में हमने ये गलत फैसले ले लिए थे, दिखाइए नहीं देगा। अब उसका प्रकारांतर से एक फल और देख लीजिए कि केतु की दशा में जो फैसला होगा वो गलत सिद्ध हो जाता, उसका एक और प्रकारांतर से एक और एंगल दिखा दिया मैंने। भाई केतु ना होता तो वही फैसलवा सही सिद्ध हो जाता। आपने गलत पुरुष का चयन कर लिया शादी के लिए केतु में, आपसे गलत स्त्री का चयन हो गया केतु की दशा में, आपने गलत पार्टनर चुन लिया बिजनेस के लिए, वो धोखा दे के भाग गया। केतु ना होता तो वही पार्टनरवा आपका सही निकल जाता है, ऐसी संभावना है।
तो केतु की दशा में कोई भी फैसला, बड़ा फैसला अवॉइड करना चाहिए, वो गलत होने के चांस ज़्यादा होते हैं। आगे बढ़ते हैं, आइए जान लेते हैं आज की सक्सेस की। मध्यमा उंगली में सरसों का तेल लगा करके किसी पौधे को छूकर 3 बार ओम रांग राहवे नमः, ओम रांग राहवे नमः, ओम रांग राहवे नमः का जाप कर लीजिए। आज स्वाति नक्षत्र का चंद्रमा है। 3 बार राहु के मंत्र का जाप आपको मजबूती देगा। अब आइए चर्चा आज के भाग्याक्षर का। मेष राशि, भाक्षर वृषभ, पा मिथुन, च अक्षर कर्क, सा सिंह, ग अक्षर कन्या, या तुला, हा अक्षर वृश्चिक, मा धनु, र अक्षर मकर, ख कुंभ, ज अक्षर मीन, ठ। शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने पास रखें और शुभता का आनंद उठाएं। चलते चलते अब आज का आयुष्मान भव है। दिनांक 15 जुलाई को पैदा हुए लोगों के लिए जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। 2 बरगद के पौधे कहीं अपने हाथ से लगा दें। एक माला गायत्री मंत्र का जाप करें। किसी जरूरतमंद को खाना खिलाएं और रुद्राभिषेक करवाएं। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, 3 बच्चों को भोजन कराइए, 2 बच्चों को कहीं कॉपी किताब का दान करिए, किसी सफाई कर्मचारी को नमक का दान करिए और एक माला गायत्री मंत्र जरूर करिए। आज के अंक में इतना ही। आज और कल 2 दिन नागपुर में है, इसके बाद लखनऊ रहेंगे 17, 18, 19 तारीख से गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपका दिन शुभ हो। अनुमति दीजिएगा और हाँ, कमेंट करके बताना ना भूलिएगा। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi ji ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद, मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।